अस्सलाम वालेकुम। SQL के इस सीरीज़ में मैं आपको खुशामदीद करता हूँ, जिसमें MySQL वर्कबेंच यानी कि MySQL को यूज़ करते हुए बेसिकली डिफरेंट काम कर रहे हैं। सो, सबसे पहले मैं आपको अब इस वीडियो का थोड़ा जो एम है वो बता देता हूँ कि हमने इस वीडियो में क्या सीखना है और at the end of this video हमारा एम जो है वो कैसे पूरा होगा। हमने देखने हैं कंस्ट्रेंट्स कौन कौन से होते हैं। कंस्ट्रेंट्स क्या होते हैं MySQL के अंदर या SQL के अंदर या SQL language के अंदर, जो स्पेसिफाई करते हैं एक रूल को in a data based on that fields settings. For example मैं एक रूल लगा देता हूँ कि मेरे टेबल के अंदर 20 साल से कम बच्चे आ ही नहीं सकते, 20 साल से बड़े होने चाहिए स्टूडेंट्स, ठीक है, या अडल्ट्स होने चाहिए, यानी 18 साल से ज़्यादा होने चाहिए। तो ऑटोमेटिकली मैं उसके अंदर एक कंडीशन लगा दूंगा, उससे कम कोई भी ऐड करेगा ना अपना डेटा तो वो अपलोड ही नहीं होगा वहाँ पे, ठीक है, एरर देने लग जाएगा। इसी तरीके से मैं अगर किसी को लगा देता हूँ नॉट नल, तो इसका मतलब यह है कि कोई भी बंदा उस चीज़ को एम्प्टी नहीं छोड़ सकता उस फार्मूले को। यूनिक का मतलब क्या है कि कोई भी नाम डुप्लीकेट नहीं हो सकता। तो इस तरह बहुत सारे कंस्ट्रेंट होते हैं, हम बारी बारी सभी को देखते हैं। सबसे पहले होता है नॉट नल। इसका क्या मतलब होता है? That we will not have any null value in that table field. Field का मतलब उस कॉलम के अंदर जिसको SQL में फील्ड बोलते हैं, कोई भी नॉट नल मतलब ये कि खाली डब्बा कोई नहीं होगा, ठीक है, उसमें। देन हम देखेंगे यूनिक। यूनिक क्या होता है? यूनिक होता है कि all values are in a column are unique, यानी कि एक फील्ड के अंदर जितने भी रिकॉर्ड्स हैं वो सारे यूनिक होंगे। यूनिक का मतलब कोई डुप्लीकेट नहीं होगा। जैसे हम डिस्टिंक्ट, डिस्टिंक्ट फंक्शन लगाएं तो कोई डुप्लीकेट ना हमें शो हो, ठीक है। देन प्राइमरी की क्या होती है? ये कम्बिनेशन होता है यूनिक का और नॉट नल का। इसका क्या मतलब है कि ये प्राइमरी की यूनिक भी होगी और खाली भी नहीं होगी, ठीक है। मतलब ये अक्सर students ID, roll number ID, मतलब अभी एक स्कूल के अंदर रोल नंबर के बगैर तो कोई बच्चा नहीं ना होता, सभी के रोल नंबर्स होते हैं। इसी तरह आईडी नंबर सभी नेशनल्स का एक कंट्री के अंदर होता है। इसी तरह लाइसेंस नंबर होता है, अगर आपके लाइसेंस हो तो वो सारे यूनिक भी होते हैं और वो खाली भी नहीं होते, मतलब उसमें कुछ ना कुछ होता है, तो उसको हम प्राइमरी की बोलते हैं। प्राइमरी की से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये किस बंदे के साथ मैच करती है। मतलब अगर मेरा लाइसेंस नंबर पाकिस्तान में होगा तो वो बिल्कुल डिफरेंट होगा as compare to other person. इसी तरह आपका पासपोर्ट नंबर भी बिल्कुल डिफरेंट होगा एक एक कंट्री में, और इसी तरीके से आपका नेशनल आईडी नंबर और स्कूल का रोल नंबर भी डिफरेंट होगा, ठीक हो गया जी। तो इसी तरीके से फॉरेन की की तरफ चलते हैं। ये यूनिकली आइडेंटिफाइड एक नंबर होता है। इसको सेट करने के बाद आप दो से दो या दो से ज़्यादा टेबल्स को ज्वाइन कर सकते हैं फॉरेन की को देने के बाद। इसको हम देखेंगे फ्यूचर वाले वीडियोज़ के अंदर। एंड देन चेक आता है। चेक का मतलब होता है कि ये इंश्योर करता है कि एक कॉलम में ज़्यादा आपकी कंडीशन पूरी हो रही है। फॉर एग्जांपल जैसे मैंने बताया कि सिर्फ एडल्ट्स जो हैं इस कॉलम में आ सकते हैं या इस डेटाबेस में अपना डेटा एंटर कर सकते हैं, then we will use S T U और उसके बाद एज, ठीक हो गया, कितना भी है S T U age greater than 18। Default का मतलब है कि आप फॉर एग्जांपल आप एक स्कोरिंग का डेटाबेस बना रहे हैं तो आप एक डिफ़ॉल्ट वैल्यू एक फील्ड में सेट कर देंगे, जिसका मतलब होगा, मतलब एक टोटल स्कोर का फील्ड है उसके अंदर 100 जो है वो डिफ़ॉल्ट वैल्यू आएगी, मतलब जब भी हम डाटा एंटर करते जाएंगे वो सौ ऑटोमेटिकली वहाँ पे सेव रहेगा। ठीक हो गया। इंडेक्स आ जाता है फिर, then create and retrieve data quickly from database, यानी कि आईडी या कोई भी एक ऐसी चीज़ जो सभी का नॉर्मल हो। फॉर एग्जांपल अक्सर डेटाबेस की आईडी होती है जिसे हम इंडेक्स बोलते हैं या सीरियल नंबर्स बोलते हैं, ठीक है। तो अब उसकी बेस पे ये सारा डेटा रिट्रीव कर सकते हैं। अब हम इनको बारी बारी देखते हैं। बारी बारी देखने के लिए हमें जो है वो बेसिकली अपने डेटाबेस को ओपन करना पड़ेगा। मैं कमांड प्रॉम्प्ट में जाता हूँ और आप इसको कमांड प्रॉम्प्ट को ओपन कर लेते हैं। यहाँ पे मैं लिखता हूँ my S Q L minus U, root को मैं ओपन करता हूँ माइनस पी करके, यहाँ पे मैं पासवर्ड लगाता हूँ। आपने ये सारी प्रैक्टिस की होगी, मैंने दोबारा से जानबूझ के यहाँ से स्टार्ट किया ताकि आपको पता कर, पता चल सके। यहाँ पे मैं यूज़ करूँगा Codanics डी बी, ठीक है। डेटाबेस चेंज हो गया। अब देखते हैं शो टेबल्स इसके अंदर कौन कौन से हैं। तो यहाँ पे मेरे पास एक स्टूडेंट्स का टेबल है, ठीक है। अगर मैं इसको देखना चाहूँ तो मैं डिस्क्राइब की कमांड लगाऊंगा, ठीक है। तो ये मेरे पास इस तरीके से इसकी स्ट्रक्चर आ जाएगी। Now what we are going to do, we are going to create another table, ठीक है जी, इस डेटाबेस के अंदर। तो उसके लिए हम करेंगे क्रिएट। क्रिएट करने के बाद हम टेबल करेंगे। टेबल करने के बाद मैं यहाँ पे कोडेनियंस, कोडेनियंस का मतलब कि Codanics के अंदर जो लोग पढ़ रहे हैं उनका टेबल बनाता हूँ कोडेनियंस के नाम से, और इसके अंदर ब्रैकेट हमने ओपन कर लिया है। पहला आ गया जनाब S T U I D, student I D जो मेरे पास पढ़ रहे हैं वो इंटीजर होगा। अब यहाँ पे हम साथ में लगा देंगे नॉट नल, ठीक है। नॉट नल के दरमियान में स्पेस ज़रूर देनी है, अदरवाइज आपकी एरर आएगी। Point to be noted, not null के दरमियान में स्पेस होनी चाहिए, ठीक है। SQL ने कहा है, मैंने नहीं कहा। ये कर देंगे। देन हम एस टी यू नेम कर देंगे, ठीक है। इसको हम बोलेंगे वारकैर वेरिएबल करेक्टर, इसका मैं कर देता हूँ फिफ्टी का, कॉमा, ठीक है। फिर एस टी यू एज कर देंगे और इसको भी हम इंट कर देंगे, ठीक हो गया। इसके साथ ही हमने क्या किया जनाब, अपनी ब्रैकेट को बंद किया एंटर करने के बाद, और यहाँ पे हमने कॉलन लगा दिया। तो ये एक टेबल बन गया। अब इसकी स्ट्रक्चर चेक करनी है तो बेसिकली आप क्या करते हैं, आपको पता है, इसकी स्ट्रक्चर चेक करने के लिए डी एस सी डिस्क्राइब, और यहाँ पे आप लिखते हैं टेबल का नेम। तो मैंने कोडेनियंस लिखा है, तो इसके अंदर ये वाली स्ट्रक्चर बन गई है, ठीक है। अब यहाँ पे आप देखें हमने पहले वाले को बोला नॉट नल, तो यहाँ पे नल के आगे डिफ़ॉल्ट वैल्यू जो नल होती है उसके आगे वो कंडीशन चेंज हो चुकी है, ठीक है। तो इसका मतलब है कि इसके अंदर हम नल वैल्यूज़ नहीं डाल सकते। सो लेट्स सी कि क्या इसका मतलब क्या है और किस तरीके से इस चीज़ ने चलना है और एंड पे आगे हमें क्या मसला ये चीज़ दे सकती है। स्टार्ट करें फिर जी, पक्की बात है। अब इंसर्ट रिकॉर्ड हम करते होते थे, शायद आपको याद हो, ठीक है। तो उसको हम करते हैं इंसर्ट, यहाँ पे हम यहाँ पे लिखेंगे इंसर्ट इनटू, ठीक है, किसके अंदर, Codanians के अंदर, Codanians के अंदर हम क्या करेंगे, इंसर्ट इनटू इसके अंदर करेंगे, क्या क्या ऐड करना है, स्टूडेंट आईडी ऐड करनी है, comma S T U name add करना है, comma S T U age add करनी है, ठीक है, तीन चीज़ें ऐड करनी है। फिर आ जाएंगी वैल्यूज़। अभी वैल्यूज़ के साथ हमने क्या क्या चीज़ें ऐड करनी है वो देखते हैं। सबसे पहले पहली चीज़ को मैं कह देता हूँ नल। क्यों? क्योंकि वैसे तो एक दो तीन चार पाँच छः देनी है ना, लेकिन हमने वहाँ पे कंडीशन भी तो चेक करनी है। मैं खाली डब्बा रख रहा हूँ पहले को, ठीक है, खाली डब्बा रखता हूँ तो लेट्स सी कि वो काम आता है कि नहीं। नेम मैं रख देता हूँ अम्मार, देन कोमा, कोमे के बाद एज कर देता हूँ बाईस, ठीक है। अब चेक कीजिएगा, मैं कॉलन लगाता हूँ तो ये एरर आ रही है, ठीक है। उसने एरर में ये भी बताया कि column S T U I D can not be null, क्योंकि हमने कंडीशन लगाई हुई है। अगर आप चेक करें पीछे जाके तो नॉट नल की कंडीशन थी। तो यहाँ पे हमें कुछ ना कुछ ऐड करना पड़ना है। तो इस वजह से मैं यहाँ पे अगर मैंने दोबारा से वही कोड ओपन किया अप एरो की दबाने से, और यहाँ पे आके मैंने वन लिख दिया, ठीक है, एंटर किया तो ये रो इसके अंदर चली गई है। अब अगर इसको चेक करना है तो आपको पता है सेलेक्ट स्टार फ्रॉम Codanians, ठीक है, सभी को सिलेक्ट करके तो ये देखें हमारे पास नॉट नल वैल्यू जो है वो एंटर हो चुकी है। तो इस तरीके से हम डिफरेंट चीज़ों को यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है। आपको समझ आ गई कि हमने पहला कंस्ट्रेंट यहाँ पे देख लिया। अब नेक्स्ट कंस्ट्रेंट की तरफ चलते हैं, वो कंस्ट्रेंट क्या है उसको हम टेस्ट करते हैं, ठीक है जी। यहाँ तक आपको समझ आ गई है तो ज़रा कमेंट सेक्शन में जाके लिखेंगे प्लीज़ कि आपको समझ आ गई है। अगर नहीं आई तो मुझे बताइएगा, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं जी हम दूसरे कंस्ट्रेंट यानी यूनिक वैल्यू की तरफ। यूनिक वैल्यू क्या है कि हमने टेबल बनाया, ठीक है, पहले हमने टेबल बनाया जनाब Codanians, ठीक है, उसके अंदर स्टूडेंट आईडी वगैरह ये सारी कुछ हमने रख दिया था। अब हम एक और टेबल बनाते हैं यूनिक को चेक करने के लिए। मैं यहाँ पे क्लियर लिखता हूँ, नहीं सर SQL में पड़े हुए हैं, तो मैं यहाँ से इस तरीके से ऊपर चले जाता हूँ ताकि आपको नज़र वही चीज़ें आएँ। तो हम क्या करते हैं, एक नया टेबल बनाते हैं, ठीक है, क्रिएट, उसको भी आप अपडेट कर सकते हैं, लेकिन मैं नया बनाता हूँ टेबल, क्रिएट टेबल, एक नया टेबल बनाया। टेबल का नाम हम रख देते हैं, जस्ट इमेजिन हम एम्प्लॉय रख देते हैं, ठीक है, या हम स्कूल रख देते हैं, स्कूल, ठीक है। इसके अंदर हमने S T U D I D, इसको हमने कर दिया इंट नॉट नल, जो हमने पहले किया था, ठीक हो गया, कॉमा लगाया। फिर हम कहते हैं जी, फिर आ जाए एस टी यू नेम, इसको हम कह देते हैं वारकैर, और ये 50 का मैं रखता हूँ, लोग ज़्यादा ज़्यादा भी रखते हैं। तो फिर हम स्टूडेंट नेम के बाद एस टी यू एज कर देते हैं, ठीक है, इसको भी हम इंट बोल देते हैं। अब हमने यहाँ पे एक कंडीशन लगानी है, वो क्या है कि यूनिक हो, क्या यूनिक हो, यहाँ पे हमने उसका नाम देना है, S T U D I D unique होनी चाहिए, ठीक है। फिर इसके बाद हमने ब्रैकेट बंद की और कॉलन लगा दिया। अब हमारे पास you have an error in SQL syntax, क्या है जी एरर, varchar 50 student integer unique ID at line 1। Let's see यहाँ पे क्या पंगा बन रहा है। अ, यहाँ पे क्या इशू बन रहा है, क्रिएट टेबल स्कूल, स्कूल के बाद हमने यहाँ पे दी है स्टूडेंट आईडी इज इंट, उसको कर दिया था, उसको कर दिया था नॉट स्पेस नल। फिर उसके बाद हमने किया स्टूडेंट नेम वार कैर 50, फिर स्टूडेंट एज कर दी हमने इंट, इंट के बाद हमने किया स्टूडेंट आईडी, ये वाली कर दी, आई सी, ठीक हो गया। इसके बाद हमने यहाँ पे कॉलन लगा के किया तो फिर भी एरर आ रही है। लेट्स सी, इसको चेक करते हैं जी। तो नॉट नल कंस्ट्रेंट को, यानी कि जो हमारा पहला कंस्ट्रेंट है यहाँ पे, उसको हम एक और तरीके से देख सकते हैं नॉट नल को। वो कैसे देखना है, यहाँ पे हम देखते हैं कि शो टेबल्स, टेबल्स हमारे पास कौन कौन से, तो यहाँ पे कोई टेबल नहीं है। टेबल बनाने के लिए दोबारा से हम बनाते हैं एक टेबल, क्रिएट टेबल। टेबल का नाम हम क्या रखते हैं, फॉर एग्जांपल यहाँ पे कुछ लोग कैपिटल लेटर्स में लिखते हैं तो मैं भी कैपिटल में लिख देता हूँ just to be sure. Students, students का टेबल बनाया, यहाँ पे एस टी यू आई डी, इसको इंट बोला, नॉट नल बोला, ठीक है। कोमा डाल के मैंने एस टी यू नेम कर दिया, नेम को मैंने बोला वार कैर 50 करेक्टर का कर दिया एंड कोमा डाल के नीचे जाते हैं। अब यहाँ पे हम एज लिखते हैं, एस टी यू एज, इसको इंट बोल देते हैं, ठीक है। इंट करने के बाद यहाँ पे हम क्या करेंगे, कोमा लगाएंगे, या हम इसको बंद करके यहाँ पे कॉलन लगा देंगे। तो ये हमारे पास एक टेबल बन गया। टेबल की स्ट्रक्चर को देखने के लिए हम इस तरीके से ये वाली कमांड यूज़ करते हैं। तो ये हमारे पास इस तरीके से टेबल आ गया। तो पहला हमारे पास नॉट नल है। तो अगर हम पहले रिकॉर्ड के अंदर कोई वैल्यू ऐड करेंगे, जैसा कि आपने देखा, तो यहाँ पे वो नॉट नल नहीं ऐड कर सकते। However we can still add age 0, जो कोई नहीं होती, ठीक है। तो इस वजह से हमें क्या करना है, अब अगर किसी नल को नॉट नल में कन्वर्ट करना है तो हम अपडेट भी कर सकते हैं।
वो कैसे करेंगे, यहाँ पे अल्टर टेबल की कमांड लगाएंगे। लगाने के बाद हम लिखेंगे टेबल का नाम स्टूडेंट्स। लिखने के बाद हम क्या करेंगे, हम यहाँ पे करेंगे मॉडिफाई, मॉडिफाई एस टी यू एज, ठीक है, इंट, यहाँ पे कर देंगे उसे नॉट नल, सिंपल। तो हमने क्या किया है, SQL को बोला है कि इस टेबल के अंदर, स्टूडेंट्स वाले टेबल के अंदर मॉडिफाई कर दो स्टूडेंट एज इंट को नॉट नल के अंदर। तो इस तरीके से ये हमारा जो रिकॉर्ड है वो अपडेट हो गया। Let's again see the structure of the table. तो ये देखें जी हमारे पास ये भी नॉट नल हो गया। तो यहाँ पे ना एज में नॉट नल की वैल्यू आ सकती है ना इसके अंदर स्टूडेंट आईडी के अंदर। तो आप जैसे हमने स्टूडेंट आईडी को चेक किया था इंसर्ट रिकॉर्ड करके, आप एज को भी चेक करेंगे, देन यू कैन सी कि सच में आप उसकी वैल्यू नहीं दे सकते। नेक्स्ट कंस्ट्रेंट है जी हमारा यूनिक। यूनिक पे अब चलते हैं। यूनिक को हमने किस तरीके से देखना है, यूनिक असल में नो डुप्लीकेट को शो करता है, मतलब हर कॉलम में एक सेपरेट चीज़ आएगी, ठीक है। तो अब हम क्या करते हैं, फॉर एग्जांपल सबसे पहले हम देखते हैं शो टेबल्स करके कि हमारे पास टेबल्स कौन-कौन से हैं। तो हमारे पास स्टूडेंट्स का टेबल है, तो हम इसको डिलीट करते हैं, ड्रॉप टेबल, उसका फिर नाम आ जाएगा स्टूडेंट्स। तो इस कमांड के थ्रू हम डिलीट कर सकते हैं टेबल को। अब नया क्रिएट करेंगे, ठीक है, ताकि हमें पता चले कि हमने किस तरीके से टेबल बनाना है। तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ create, again similar to previous thing, table. Table के बाद मैं स्टूडेंट्स का टेबल ऐड करता हूँ। पहले मैं लिखता हूँ S T U I D int, int के बाद मैं कर देता हूँ नॉट, नॉट के बाद मैं कर देता हूँ नल, नॉट नल कर दिया। फिर मैंने इसे कह दिया कि ये यूनिक है, ठीक है, यहीं पे मैंने कर दिया। फिर इसके बाद मैं यहाँ पे लिखता हूँ एस टी यू नेम, यहाँ पे मैं कर देता हूँ var char fifty comma S T U age, इसको कर देते हैं इंट, यहाँ पे ब्रैकेट बंद, और इस तरीके से हमने इसको लगा लिया। अब ऐसा होगा कि यहाँ पे आप बेसिकली इस कमांड के अंदर अगर डिस्क्राइब करके देखें, डिस्क्राइब करने के बाद आप स्टूडेंट्स को देखें तो आप देख सकते हैं कि हमारे पास यहाँ पे फर्स्ट वाला जो है वो प्राइमरी की में कन्वर्ट हो गया। तो प्राइमरी की क्या होती है, जैसे मैंने आपको बताया, ये combination of not null and unique होता है, ठीक है। तो हमने इसको जब यूनिक किया, नॉट नल वो पहले से था या हमने इसको यहाँ पे लिख दिया, तो वो प्राइमरी की में कन्वर्ट हो गया। प्राइमरी की का मतलब ये है कि ये बिल्कुल यूनिक आईडी होगी और असल में ये नॉट नल होगी, ठीक है। तो इस तरीके से हमने उसको ऐड कर दिया है। अब इसको चेक करते हैं इंसर्ट रिकॉर्ड करके कि क्या इसका कोई असर भी पड़ता है या नहीं पड़ता। अगर मैं यहाँ पे लिखूँ इंसर्ट, ठीक है, इंसर्ट के बाद यहाँ पे लिखूँ इनटू, किस चीज़ में हमने ऐड करना है, स्टूडेंट्स के अंदर ऐड करना है। क्या ऐड करना है, S T U I D comma S T U name comma S T U age, ये तीन चीज़ें ऐड करनी है। फिर इसकी लिखते हैं वैल्यूज़, वैल्यूज़ में आई डी में हम नल नहीं लिख सकते, वन कर देते हैं, ठीक है। मतलब अगर इसको मैं नल करता हूँ तो आप देखेंगे जैसे हमने पहले भी देखा कि वो चेंज नहीं हो सकता, ठीक है।
और एज मैं कर देता हूँ 22। तो ये देखें कि इस तरीके से ये एरर आ रही है। अब हमने क्या करना है, बेसिकली इसको नॉट नल करना है, ठीक है। मैं इसको 1 कर देता हूँ और यहाँ पे कॉलन सेमी कॉलन लगा देता हूँ। तो इस तरीके से ये अपडेट हो गई। अब अगर देखना है select asterisk from students, students, ठीक है, तो ये आप चेक करें हमारे पास ये इस तरीके से आ रहा है। अब यूनिक का क्या मतलब है? यूनिक का मतलब ये है कि जब मैं दोबारा से कोई दूसरा रिकॉर्ड ऐड करता हूँ यहाँ पे सेम चीज़ के अंदर, मतलब अम्मार के बाद यहाँ पे मैं करता हूँ हम्माद और यहाँ पे मैं करता हूँ 20, ठीक है, तो आप देखिएगा क्या एरर देता है। समझ आई बात की कि मैं आईडी को डुप्लीकेट नहीं कर सकता। क्यों? क्योंकि ये एक डुप्लीकेट एंट्री होगी जिसकी वजह से स्टूडेंट आईडी जो है वो रिपीट हो जाएगी और ये एरर, एरर आ रहा है क्योंकि हमने उसे यूनिक आईडी में कन्वर्ट किया हुआ है, प्राइमरी की बनाया हुआ है, ठीक है। तो हमने क्या करना है, अगर हम इसको 2 में लिखते हैं तो ये इजीली ऐड हो जाएगा। तो अगर मैं सेलेक्ट वाली कमांड दोबारा से रन करूँ, नाउ यू कैन सी कि ये इस तरीके से जा रहा है। तो आप कभी भी इसको डुप्लीकेट नहीं कर सकते। We will try another time with 2। यहाँ पे मैं 2 लिखता हूँ, यहाँ पे मैं लिखता हूँ तुफैल और यहाँ पे लिखता हूँ 4। लुक, फिर एरर दे रहा है क्योंकि हम यूनिक आईडी रखेंगे। तो इसको अगर मैं 3 करता हूँ देन यू कैन सी कि यहाँ पे हम इसको प्राइमरी की में कन्वर्ट किया हुआ है, इस वजह से ये जो कंस्ट्रेंट है ये हम इस तरीके से बना लेते हैं, ठीक है जी। अगेन यहाँ पे एक और चीज़ मैं आपको बता देता हूँ कि अगर हम इसको एक और तरीके से लिखना हो, मतलब हमने यूनिक वैल्यूज़ को एक और तरीके से डिफाइन करना हो, then what we can do, ठीक है। तो मैं यहाँ पे सबसे पहले तो ड्रॉप करता हूँ टेबल को, सिर्फ आपको समझाने के लिए। ड्रॉप टेबल, स्टूडेंट्स का टेबल मैंने ड्रॉप किया। ड्रॉप करने के बाद, सॉरी स्टूडेंट्स है, ड्रॉप करने के बाद हम क्रिएट करते हैं, क्रिएट टेबल, यहाँ पे लिखता हूँ स्टूडेंट्स, इसको मैंने स्टार्ट किया। अब यहाँ पे एस टी यू आई डी, इसको not null comma S T U name, same वही काम मैं कर रहा हूँ, लेकिन यहाँ पे इस दफ़ा यूनिक हमने कैसे ऐड करना है मैं वो आपको बताने लगा हूँ। यहाँ पे var char 50 comma S T U age int के नाम से होगा कॉमा। अब यहाँ पे कॉमा लगाने के बाद हमने एक और काम करना है। वो काम क्या है, हमने यहाँ पे लिखना है यूनिक। यूनिक लिखने के बाद स्पेस डाल के आईडी लिख के ब्रैकेट बंद दोनों साइडों पे एंड देन सेमी कॉलन, समझ आई। और यहाँ पे एक और bracket, like unique space ID. अगर यहाँ पे मैं इसको एंटर मारूं और इस तरीके से कर लूँ तो ज़्यादा बेहतर होगा, ठीक है। तो इस तरीके से भी आप ऐड कर सकते हैं, लेकिन मेरे पास एरर आ रही है। अब ये क्यों एरर आ रही है आई डोंट नो एक्चुअली, और इस एरर को रिजॉल्व करने की कोशिश करते हैं हम यहाँ पे।
सबसे पहले हमने क्रिएट टेबल लिखा, क्रिएट टेबल के बाद हमने लिखा स्टूडेंट नॉट नल। अगर स्टूडेंट नॉन नल को हम रिमूव करें और इसको हम इंट कह दें, ओ आई सी, इंट नॉट नल करते हैं, मेरे ख्याल से ये मसला था। लेट्स सी कि ये था कि नहीं था, अभी पता चल जाएगा। तो स्टूडेंट ए नेम हमने किया, स्टूडेंट एज की, यूनिक आईडी की और ये किया था की column ID does not exist in the table. ठीक है, अब क्या मसला बना है, हमने यहाँ पे आईडी की जगह पे स्टूडेंट आईडी लिखना था, तो हम दोबारा से उसको पूरे के पूरे स्क्रिप्ट को लिखते हैं। ठीक है, student ID, student name, student int, enter student, यहाँ पे आना है S T E I, S T U I D, ठीक है, एंटर, और यहाँ पे हमने लिखना था ब्रैकेट बंद और कॉलम, सेमी कॉलन। ठीक है जी, अब देखिए हमने क्या किया, क्रिएट किया एक टेबल स्टूडेंट्स का, स्टूडेंट आईडी को हमने कह दिया नॉट नल। ठीक है, यहाँ पे इंट भी लिखना है, स्टूडेंट आईडी पे इंट भी लिखना था, फिर से गलत हो गया, एरर देगा। समझ आ रही है एरर की? चले मैं आपको दोबारा से करके दिखाता हूँ। तो यहाँ पे हमने सबसे पहले लिखा क्रिएट टेबल, टेबल को नाम दिया स्टूडेंट्स का, देने के बाद ब्रैकेट ओपन की, यहाँ पे लिखी स्टूडेंट आईडी, इसको इंट करके नॉट नल कह दिया, कॉमा एस टी यू नेम किया, नेम करने के बाद इसको कह दिया varchar fifty, comma S T U age int, comma unique, unique space S T U I D space bracket बंद, कॉमा नहीं लगाना यहाँ पे, यहाँ पे एंटर लगाने के बाद ब्रैकेट बंद और सेमी कॉलन लगा देना। ठीक है, तो इस तरीके से आपके पास एक टेबल बन गया जिसके अंदर आप यूनिक स्टूडेंट आईडी ऐड कर सकते हैं और नॉट नल होगा वो। सिमिलरली जो हमने प्रीवियस किया था, यहाँ पे हमने नॉट नल के साथ ही यूनिक लिख दिया था, वो भी कर सकते हैं, लेकिन इस तरीके से भी कर सकते हैं। ठीक हो गया। अब इसको डिस्क्राइब करते हैं स्ट्रक्चर को स्टूडेंट्स की। तो आप यहाँ पे देखें ये हमारे पास स्ट्रक्चर बन रही है, ये प्राइमरी की है। अब अगर हमने इंट को भी कन्वर्ट करना हो, जैसे हमने पिछले में अपडेट किया था, तो वो हम कैसे कर सकते हैं, हम उसे भी देखते हैं। ठीक है, क्योंकि ज़रूरी तो नहीं है कि सिर्फ एक को ही हमने अपडेट किया, जैसे लास्ट टाइम तो हम किसी और को नहीं कर सकते। तो यहाँ पे लिखेंगे आल्टर, आल्टर टेबल, स्टूडेंट्स वाले टेबल को आल्टर करना है एंड मॉडिफाई करना है एस टी यू एज को इंट, और फिर बाद में नॉट नल था, इसको हम कह देंगे नॉट नल। ठीक है, इसके अंदर पहले कन्वर्ट करते हैं, तो ये देखें तो ये नॉट नल में कन्वर्ट हो गया। डिस्क्राइब स्टूडेंट को दोबारा देखते हैं, तो आप ये देखें ये नॉट नल में कन्वर्ट हो गया। अब मैं इसको फिर से मॉडिफाई करूँगा तो ये प्राइमरी की में हो जाएगा। कैसे? मैंने नॉट नल की जगह पे इसको रिप्लेस कर दिया यूनिक के साथ।
लुक, तो ये इस तरीके से यूनिक हो गया। अब क्या किया हमने, इसको यूनिक में कन्वर्ट कर दिया है, सिर्फ नॉट नल नहीं है, ठीक है। अब ये नॉट नल नहीं रहा और सिर्फ यूनिक हो गया। अगर प्राइमरी की में करना है तो हमें नॉट नल प्लस यूनिक दोनों लगाने पड़ेंगे। अब ट्राई करते हैं नॉट नल और यूनिक लगता है कि नहीं लगता। एक वार्निंग आई है, रिकॉर्ड डुप्लीकेट हो गया। लेट्स सी क्या रिकॉर्ड डुप्लीकेट हुआ है। तो आप चेक करें कि ये यूनिक भी हो गया और नॉट नल भी हो गया। अब आप एक चीज़ देख सकते हैं कि यहाँ पे हमारे पास हमने दो कमांड्स इकट्ठी चलाई हैं। अब अगर इसको प्राइमरी की में कन्वर्ट करना है तो उसके लिए क्या कमांड होगी, ये आपकी असाइनमेंट है। ठीक हो गया। यहाँ तक आपको समझ आ रही है कि आपने किस तरीके से कंस्ट्रेंट को आल्ट, अ, चेंज भी कर सकते हैं, ठीक है। अब अगर आपने यहाँ पे फॉर एग्जांपल आल्टर करते हैं टेबल को दोबारा से, ठीक है, टेबल को दोबारा से अल्टर किया, यहाँ पे लिखा स्टूडेंट्स। अब हम करने क्या लगे ये देखिएगा, ऐड, ठीक है, यूनिक, इसके अंदर हम लिख देते हैं एस टी यू एज कॉलन, तो ये चेक करें, ठीक है, तो ये यूनिक के अंदर कन्वर्ट हो गया था। समझ आ गई बात की कि आप इस फॉर्मूले के थ्रू भी इसको कर सकते हैं। तो there are several, uh, opportunities and formulas जिसके थ्रू आप इनको कन्वर्ट कर सकते हैं। यहाँ तक आपको समझ आ गई है। अगर अब, अब, अब हमने ड्रॉप करना है किसी यूनिक वैल्यू को, फॉर एग्जांपल यहाँ पे स्टूडेंट एज को हमने यूनिक कर दिया था, इसको ड्रॉप करना है तो उसका फॉर्मूला क्या होगा, सिंपली सेम यही फॉर्मूला है, हमने मॉडिफाई की जगह पे यहाँ पे क्या लिखना है, देखें मैं आपको दोबारा से लिख के दिखाता हूँ। अल्टर टेबल स्टूडेंट्स को अल्टर करना है हमने, ठीक है, यहाँ पे लिखना है ड्रॉप इंडेक्स, ठीक है, उसके बाद हमने लिखना है क्या, एस टी यू एज। तो ये इस तरीके से हमारे पास से, सॉरी यहाँ पे इंडेक्स नहीं आना था, यहाँ पे आना था ड्रॉप कॉन्स्ट्रेंट आना था, कॉन्स्ट्रेंट, ठीक है, ड्रॉप कॉन्स्ट्रेंट, कॉन्स्ट्रेंट के स्पेलिंग ठीक है, constraint student age does not exist, यहाँ पे स्टूडेंट्स लिखते हैं, constraint students does not exist, constraint unique था मेरे ख्याल से, लेट मी सी, यूनिक, और किसके ऊपर था ये, एस टी यू एज के ऊपर, इफ़ आई एम नॉट रॉन्ग। फिर से एरर दे रहा है, तो यूनिक को कन्वर्ट करते हैं, फिर से एरर दे रहा है। अब यहाँ पे हमने देखना क्या है, बेसिकली मैं किसको रिजॉल्व करने की कोशिश कर रहा हूँ कि अगर हम आल्टर करते हैं स्टूडेंट के अंदर से कंस्ट्रेंट को, ठीक है, ड्रॉप करना है हमने कंस्ट्रेंट, मतलब ये कि की जो वैल्यू इसकी स्टूडेंट की है ना यूनिक, इसको ड्रॉप करना है, तो किस तरीके से करेंगे वो देखना है। तो यहाँ पे अगर लिखें आल्टर टेबल स्टूडेंट्स, इसके बाद ड्रॉप इंडेक्स करने के बाद एस टी यू एज करते हैं, can't drop student, check that column key exists. अगर हम स्टूडेंट एज की बजाय स्टूडेंट आईडी को करें तो आई थिंक काम करा है, लेट्स सी, यस यस काम कर गया। तो होता यह है कि हमने जो कंस्ट्रेंट था की का स्टूडेंट आईडी का उसे ड्रॉप किया बाय यूजिंग दिस फार्मूला, ठीक है। तो आप देखें नीचे वाली जो की है वो प्राइमरी होगी। अगर हम दोबारा से स्टूडेंट एज का भी हम करते हैं, हमने स्टूडेंट आईडी को किया था, तो ये देखें कि वो कहता है can't drop check that column key exist, ठीक है। अब कॉलम की क्या है, कॉलम की जो स्पेशल की होती है उसको देखना पड़ेगा, लेकिन हम इसको फ्यूचर क्लासेस में देखने वाले हैं। तो यहाँ तक आपको कंस्ट्रेंट नंबर टू जो है वो यूनिक वाला, ठीक है, ये आपको समझ आ गया। हमने प्राइमरी की भी देख लिया जिसमें यूनिक और नॉट नल वैल्यू दोनों को देख रहे थे, ठीक हो गया जी, यहाँ तक आपको समझ आ गई होगी। तो प्राइमरी की को ऐड करने के बहुत सारे तरीके हैं, जिनमें से एक मैं आपको एक और बताता हूँ। क्रिएट करना है हमने टेबल को। टेबल को क्रिएट करने के लिए आप लिखेंगे क्रिएट टेबल, टेबल के बाद स्टूडेंट्स वाला टेबल ऐड करना है हमने। क्रिएट करने के बाद तो हम क्या करेंगे, पहले लिखेंगे स्टूडेंट की आईडी जो हम शुरू से करते आ रहे हैं, इंट करेंगे इसे, नॉट नल कर देंगे। कॉमा लगाने के बाद हम लिखेंगे एस टी यू नेम, इसे भी हम करेंगे वार कैर फिफ्टी और इसको ऐसे कर देंगे, ठीक है। फिर हम कर रहे थे एस टी यू एज, इसको भी इंट करके और कॉमा लगा रहे थे, ठीक है। अब प्राइमरी की के लिए हम यहाँ पे mySQL के अंदर एक और काम करेंगे, प्राइमरी लिखने के बाद की लिखेंगे और इसके अंदर ब्रैकेट के अंदर आईडी लिख देंगे, ठीक है। इसको करने के बाद हम करेंगे एंटर, ब्रैकेट बंद और सेमी कॉलन। तो इस तरीके से हमारे पास, सॉरी, यहाँ पे जो मसला आ रहा है वो ये आ रहा है कि हमने स्टूडेंट आईडी लिखना था, सिर्फ आईडी नहीं लिखना था, ठीक है। तो मैं अगेन सारे का सारा प्रोसीजर दोबारा से अप डाउन एरो की की वजह से करता हूँ। S T U I D और यहाँ पे ये इस तरीके से। तो हमारे पास ये पूरे का पूरा कॉलम बन गया। इसको देखने के लिए मैं डिस्क्राइब का फार्मूला लगा के स्टूडेंट्स का स्ट्रक्चर चेक कर लेता हूँ। तो ये आप देखें हमारे पास पहली की प्राइमरी आ गई है। तो दूसरा फार्मूला ये होता है कि जब आपने एक टेबल क्रिएट करना है और मल्टीपल कॉलम्स को आपने बेसिकली प्राइमरी की देनी है तो उसके लिए हम क्या करते हैं, पहले तो मैं इस टेबल को ड्रॉप करता हूँ जो मैंने बनाया है, ठीक है, तो ईजी हो जाएगा मेरे लिए दोबारा से इसको क्रिएट करना। तो मैंने ड्रॉप किया, अब दोबारा बनाता हूँ। क्रिएट टेबल करने के बाद उसको नाम देता हूँ स्टूडेंट्स का। इसके बाद यहाँ पे लिखता हूँ S T U I D, यहाँ पे इंट लिख के नॉट नल कर देता हूँ, कॉमा, फिर लिखता हूँ एस टी यू नेम, यहाँ पे लिखता हूँ वार कैर फिफ्टी करने के बाद इसको भी नॉट नल कर देता हूँ क्योंकि मैं दोनों को प्राइमरी की बनाने वाला हूँ, ठीक है, तो यूनिक आइडेंटिफायर हो जाएगा ना। तो इसके बाद मैं करता हूँ यहाँ पे एस टी यू एज, इसको मैं इंट करके कॉमा लगाता हूँ और यहाँ पे अगर मैंने मल्टीपल कॉलम्स को करना है तो उसके लिए जो फार्मूला यूज़ करेंगे हम वो है कॉन्स्ट्रेंट। यहाँ पे लिखेंगे constraint, C O N S T R A I N T, constraint लिखने के बाद मैं यहाँ पे लिखता हूँ स्टूडेंट्स के अंदर हमने लगाना है ये, ठीक है, और यहाँ पे प्राइमरी की करनी है, प्राइमरी की जिसके अंदर पहला है S two U S T U I D and दूसरी है S T U name. So let's see कि अगर ये काम करता है। कॉन्स्ट्रेंट के स्पेलिंग हम देख लेते हैं और सेकंड हमने फिर अपना जो बेसिकली uh, हमारा डेटाबेस है उसके अंदर जो हम ये लगा रहे हैं, लेट मी सी कि ये डेटाबेस ही होगा हमारा या क्या होगा। अगर टेबल होता तो ये डिफरेंट चीज़ होती। तो कॉन्स्ट्रेंट बेसिकली हमारा चलना है, लेट मी सी, यहाँ पे मुझे थोड़ा सा गड़बड़ी सा लग रहा है काम। स्टूडेंट्स लेट्स सी कि अगर ये काम करता है, अगर नहीं किया देन वी विल सी कि हमने क्या करना है। यस, काम कर रहा है और हम ये डिस्क्राइब करके स्ट्रक्चर चेक कर लेते हैं टेबल की। तो ये देखें ये दोनों पे प्राइमरी की लगी है, तो हम मल्टीपल प्राइमरी की भी एट ए टाइम लगा सकते हैं, ठीक है। बताने का मकसद ये था, तो आपको इस तरीके से समझ आ गई होगी होपफुली, और अगर समझ आ गई है दैट्स ग्रेट, अगर नहीं समझ आई then we will see later on कि हमने किस तरीके से किसी चीज़ को ऐड करना है। अब हम एक और टेबल बनाते हैं जिसका नाम हम रखते हैं, uh, क्योंकि हम फॉरेन की वगैरह बनाने लगे हैं ना, तो फॉरेन की क्या होती है ये आपको मैं दिखाता हूँ। बेसिकली ये होता ये है कि आप जब दो तीन चीज़ों को, दो तीन टेबल को ज्वाइन करने वाले होते हैं तो तब ये फॉरेन की जो है वो ज़्यादा यूज़ होती है। लेकिन यहाँ पे मैं सिर्फ ये बताऊँगा कि फॉरेन की आपने किस तरीके से क्रिएट करनी है, ठीक है। कॉन्स्ट्रेंट किसी एक फील्ड के ऊपर कैसे लगाना है, मतलब एक कॉलम के ऊपर फॉरेन की का कॉन्स्ट्रेंट कैसे लगाना है। तो यहाँ पे हम लिखेंगे क्रिएट टेबल। टेबल का नाम मैं इस दफ़ा थोड़ा सा चेंज कर रहा हूँ, इसको मैंने ऑर्डर्स कर दिया और इसके अंदर हमने क्या क्या डालनी है, ऑर्डर की आईडी कि हमने क्या ऑर्डर किया है, इंट नॉट नल, ठीक है। और फिर बाद में यहाँ पे दूसरा होना है ऑर्डर नंबर, ठीक है, इसको भी इंट कर दिया और इसको भी मैंने नॉट नल कर दिया, कॉमा। फिर जो हमारा कस्टमर है उसकी आईडी उसको इंट कर दिया, कॉमा। फिर हमने करना है, अब ऑर्डर आईडी को हम प्राइमरी की कह देते हैं। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे लिखता हूँ प्राइमरी की, ये हम ऑर्डर आईडी को लगा देते हैं, कॉमा। फॉरेन की हमने लगानी है, ठीक है, ये किसको लगानी है, बेसिकली हम कस्टमर की आईडी को लगा देते हैं, ठीक है। और फिर इसके बाद रेफरेंस डालना आता है, हमने रेफरेंसेस करना है, वो किस चीज़ पे करना है हमने, बेसिकली जो हमारा डेटा है उसके अंदर किसी कॉलम के ऊपर, ठीक है। तो मैं रेफरेंसेस करता हूँ यहाँ पे, फॉर एग्जांपल हमारे डेटा का नाम है ऑर्डर, ठीक है। तो उसके बाद मैं यहाँ पे करता हूँ ऑर्डर आईडी के ऊपर। तो बेसिकली होता क्या है ये कि हमने जब दो कॉलम्स को ज्वाइन करना होता है तो हम इस तरीके से ये वाली कमांड यूज़ करने के बाद उनको एक फॉरेन की दे देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मैं डिस्क की कमांड लगाता हूँ और यहाँ पे ऑर्डर्स लिखता हूँ। तो ये आप देखें कि हमारे पास यहाँ पे कस्टमर आईडी मल्टीपल हो गया और ये जो है ऑर्डर आईडी हमारे पास प्राइमरी की है और इसके तरीके से हमने मल्टीपल उसको फॉरेन की दी हुई है। किस चीज़ को आप चेक कर सकते हैं, कस्टमर आईडी को। तो यहाँ पे मल्टीपल आ गया, ठीक है। तो बेसिकली इसको हम जब ज्वाइनिंग का चीज़ें देखें तो, तो वहाँ पे इसको रख सकते हैं। अब अब हम नेक्स्ट मूव करते हैं चेक कॉन्स्ट्रेंट पे। चेक कॉन्स्ट्रेंट क्या होता था कि हम एक स्पेसिफिक कोई भी कंडीशन लगाते हैं जिसकी वजह से हम देख सकते हैं कि इससे ज़्यादा उसमें वैल्यू एंटर नहीं हो सकती, ठीक हो गया। अब यहाँ पे लगाते हैं हम चेक कॉन्स्ट्रेंट। तो यहाँ पे सबसे पहले तो मैं जो हमारा टेबल है शो टेबल्स करके देख लेता हूँ। तो जो हमारे दो टेबल्स हैं मैं उनमें से स्टूडेंट्स वाला ड्रॉप करता हूँ। क्यों? क्योंकि मैं नया बनाने वाला हूँ। तो इस तरीके से मैंने स्टूडेंट्स वाला ड्रॉप किया। अब यहाँ पे बनाते हैं क्रिएट टेबल। क्रिएट के स्पेलिंग गलत हैं तो अक्सर आपके गलत होंगे स्पेलिंग। तो यहाँ पे लिखना है स्टूडेंट्स, इसके बाद वही पुराना काम स्टूडेंट आईडी इंट, इंट के बाद हम इसको कर देंगे नॉट नल, ठीक है, कॉमा। फिर हम करने वाले हैं एस टी यू नेम, इसको करेंगे var character 50, वेरिएबल कैरेक्टर 50। फिर स्टूडेंट एज, इसको हम करेंगे आईडी, सॉरी इंट, इंट करने के बाद हम करेंगे चेक, चेक का कमांड लगाई। अब यहाँ पे हमने करना है स्टूडेंट, क्या करना है चेक के अंदर एस टी यू एज is greater than and equal to 18, मतलब ये कि अगर कोई बंदा ग्रेटर देन इक्वल टू 18 है वही आप इसमें लगा सकते हैं, अदरवाइज़ नहीं लगा सकते। मतलब ये कि डेटा सिर्फ एडल्ट्स का हमने इकट्ठा करना है, ठीक है जी। तो यहाँ पे डिस्क लगाने के बाद हमने स्टूडेंट्स को दोबारा से लगाया, चेक किया, तो यहाँ पे चेक करें जी, यहाँ पे आपको बेसिकली वो कंडीशन नहीं दिखा रहा, बट यू कैन सी कि क्या हम इंसर्ट कर सकते हैं वैसी चीज़ के नहीं, ठीक है। तो उसके लिए हम लिखेंगे इंसर्ट इनटू, अब हम किस में ऐड कर रहे हैं, स्टूडेंट्स के अंदर ऐड कर रहे हैं। क्या ऐड कर रहे हैं, S T U D I D, S T U name and comma S T U age, ठीक है जी। अब यहाँ पे वैल्यूज़ इसकी ऐड करते हैं, वैल्यूज़, वैल्यूज़ के लिए हम S T U I D 1 करते हैं, नेम कर देते हैं एम आर, ठीक है। अगर 18 से ज़्यादा होगा फिर ऐड होगा, अदरवाइज़ नहीं होगा, ठीक है। मैं यहाँ पे 18 ऐड करता हूँ तो बेसिकली इसने ईजिली एक्सेप्ट कर लिया, ठीक है। अब अगर मैं सेम कॉलम के अंदर नया नाम ऐड करके यहाँ पे लिखता हूँ राहिम और यहाँ पे लिखता हूँ 17, ठीक है, और यहाँ पे इसको 2 कर देता हूँ, ठीक है, लेट्स सी। तो वो कह रहा है check constraint students check 1 is violated. क्या वायलेटेड किया कि इस 18 से कम एज वाले बंदे नहीं रख सकता। तो अगर मैं 18 या 18 से ज़्यादा करता हूँ तो ये ईजिली ऐड हो जाएगा। मैं 28 कर रहा हूँ तो ये ऐड हो गया। अगर चेक करना है तो आप देख सकते हैं सेलेक्ट एस्टेरिक फ्रॉम स्टूडेंट्स, लें जी, तो आपके पास 18 से ऊपर वाले ही लोग आएंगे इस टेबल के अंदर, अदरवाइज नहीं आएंगे। तो यूनिक आप इस तरीके से आइडेंटिफायर लगा सकते हैं। और अगर आपने सेम कॉन्स्ट्रेंट एक या एक से ज़्यादा कॉलम के ऊपर लगाना है तो फिर आप वो भी लगा सकते हैं। उसकी एग्जांपल क्या है मैं अभी आपको दिखा देता हूँ, ठीक है जी। बहुत ईजी है, कैसे है लेट्स सी। अब यहाँ पे मैं ड्रॉप करता हूँ पहले स्टूडेंट्स को, ठीक है, जो टेबल हमने बनाया है। क्यों? क्योंकि फिर ईजी रहेगा हमें दोबारा से क्रिएट करना। अब दोबारा से क्रिएट करता हूँ टेबल, नाम फिर से देता हूँ स्टूडेंट्स। अब यहाँ पे हम एक काम करने वाले हैं, एस टी यू आई डी, इसको इंट किया और इसको नॉट नल कह दिया, कॉमा। अब यहाँ पे मैं करता हूँ जनाबे वाला एस टी यू नेम, इसको कह दिया var char 50 comma S T U age, यहाँ पे कर दिया इंट कॉमा। एक और ऐड करते हैं एस टी यू सिटी, ठीक है, यहाँ पे कर दिया वार कैर 50 कॉमा। अब यहाँ पे हमने लगानी है कंडीशन। कौन सी कंडीशन? कंस्ट्रेंट हमने लगाना है बेसिकली, किस चीज़ का हमने कंस्ट्रेंट लगाना है बेसिकली स्टूडेंट्स के ऊपर, किस किस्म का चेक का क्या होना चाहिए उसके अंदर। दो कंडीशन, एक तो एस टी यू एज जो है should be greater than and equal to 18, पहला कंस्ट्रेंट, ठीक है। चेक कंस्ट्रेंट पहले वाला ये है कि स्टूडेंट की एज 18 से ज़्यादा हो। देन दूसरा हम कहेंगे S T U city is equal to F A I S A L A B A D, Faisalabad, ठीक है, कि बंदे फैसलाबाद से हों, ठीक है जी। अब यहाँ पे एरर क्या आ रहा है, near students check student age is greater than equal to 18 at line 6। 6 पे क्या है जी, क्या कंस्ट्रेंट है 6 लाइन पे, 1 2 3 4 5 6 कंस्ट्रेंट स्टूडेंट्स। वो कहते हैं check the manual that correspond to your MySQL server version of the right index near to the students. Students पे क्या मसला है इसे, check student age, S T U age int है, S T U city Faisalabad. Let's try again, क्या मसला बन रहा है इसका। क्रिएट टेबल किया हमने, एस टी यू आई डी को इंट कर दिया, फिर हमने वार कैर यूज़ किया स्टूडेंट नेम पे, फिर स्टूडेंट एज हमने यूज़ की इंट करके, और सिटी हमने किया। चलें इसको अगर हम 255 करते हैं तो यहाँ पे स्टूडेंट सिटी के बाद कंस्ट्रेंट, कंस्ट्रेंट के अंदर होना चाहिए जनाब। अगर इसको हम चेक अंडरस्कोर स्टूडेंट्स कह देते हैं for example just to remember कि ये वाला चेक लगा है, और इसके ऊपर चेक लगा है C H E C K S T U age greater than equal to 18। पीछे हमने ये वाला फार्मूला लगाया था and we have seen a constraint here greater than S T U greater than equal to 18। तो यहाँ पे इस दफ़ा क्या मसला आ रहा है इसको, let me see, S T U age greater than equal to 18 and S T U city यहाँ पे आ रहा है, हम्म, कोमा लगाया हुआ है हमने, ब्रैकेट बंद की हुई है। लेट्स सी कि ये क्यों नहीं चल रहा, ये फिर से एरर दे रहा है। तो मल्टीपल का क्या फ़ायदा हुआ हमें अगर इसने एरर ही देनी है? दिस क्वेश्चन नो। अगर फैसलाबाद सिटी को हम निकालते हैं तो क्या होता है, टेबल अगर सिर्फ स्टूडेंट को रखते हैं और यहाँ पे at line check student age is greater than 18, students use near students। मेरे ख्याल से एरर जो आ रही है किस किस्म की आ रही है, लेट मी सी। चलें हम इसको रिमूव करते हैं, लेकिन उससे पहले एक और काम करते हैं। मैं इसको अनएडिटेड रखूँगा ताकि आप लोग इसे सॉल्व कर सकें जो मुझे एरर आ रही क्यों आ रही है। मैं एक और फार्मूला लिखता हूँ यहाँ पे, क्रिएट टेबल। टेबल लिखने के बाद यहाँ पे अगर मैं लिखता हूँ पर्सन, ठीक है, इसके बाद मैं यहाँ पे लिखता हूँ ID int not null comma last name varchar 255 not null comma first name varchar 255। ये हम नया टेबल एक और बना रहे हैं, ठीक है, जस्ट टू सी कि हमारा इशू कहाँ पे था। Age int comma city var I see char. Now I think I know कि एरर कहाँ पे है। Constraint chk underscore person, just to see, check bracket open age is greater than and equal to 18 and मैं कोमा लगा रहा था, आई समझ कि नहीं आई? मैं कोमा लगा रहा था, यहाँ पे एंड आना है, मैं पाइथन वाली लैंग्वेज लिख रहा था। छोटी सी गलती है बंदे को पागल करने वाले कर देती है। अब यहाँ पे क्या एरर आ गई है, आई सी, फैसलाबाद के बाद वो लगाया हुआ था, एरर देगा। तो मसला क्या आया मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे दोबारा से हम क्रिएट टेबल करते हैं, ठीक है, बल्कि हम स्टूडेंट आईडी वाला ही बनाते हैं, ठीक है। क्यों, मैं आपको बताता हूँ। शो टेबल्स, हमारे पास ऑर्डर्स वाला है, ड्रॉप, बल्कि एक नया के टेबल बनाना है ना, हम बेसिकली नया टेबल बनाते हैं शुरू से। क्रिएट टेबल, हमने स्टूडेंट्स वाला ही बनाना है, हम नहीं कहीं पे और जाने वाले। S T U I D int not null, ठीक है जी।
S T U name varchar two fifty five, ठीक है जी, इसको हमने कर दिया यहाँ पे ऐसे student name, S T U age int कर दिया। फिर इसके बाद हमने कर लिया एस टी यू सिटी, इसको हमने वार कैर करके टू फोर्टी फाइव या फिफ्टी कर लेते हैं, ठीक है। तो बेसिकली इसको भी टू फिफ्टी फाइव ही कर लेते हैं जैसे हमने ऊपर किया था, ठीक है, जस्ट टू रिमेंबर कि हम क्या करने वाले हैं। करने के बाद अब यहाँ पे हमने लगाना मल्टीपल चेक, कॉन्स्ट्रेंट लगाने के बाद हमने से फॉर एग्जांपल इसको हम कह देते हैं चेक अंडरस्कोर स्टूडेंट्स पे लगाने के बाद हम यहाँ पे लिखते हैं चेक, क्या लगाना है, मैं कहता हूँ स्टूडेंट एज को ग्रेटर देन इक्वल टू एटीन का चेक, एंड मैं यहाँ पे कॉमा लगा रहा था, S T U city is equal to F A I S A L A B A D बंद, इस तरीके से स्ट्रिंग कर दिया, एंटर मारा, ब्रैकेट बंद, और ये तो ये हमारे पास अब बन गया है, ठीक है जी। छोटी सी एरर थी जो हमने रिजॉल्व करके देखा। अब आप यहाँ पे चेक करें, अगर हम यहाँ पे रिकॉर्ड एंटर करते हैं तो हम फैसलाबाद के अलावा कोई भी सिटी ऐड नहीं कर सकते। दैट शोज़ कि सिर्फ फैसलाबाद वाले ही इसमें शो होंगे जो अठारह से बड़े हैं। आप इसको ट्राई कर सकते हैं। I am not gonna try that क्योंकि आपको चेक का बता दिया, कमांड रन कर पड़ी, तो अब आप इस पर ट्राई करेंगे। ठीक हो गया जी। नेक्स्ट चलते हैं डिफ़ॉल्ट के ऊपर। डिफ़ॉल्ट किस तरीके से बनाना है? डिफ़ॉल्ट ये होता है कि किसी भी एक फील्ड के अंदर डिफ़ॉल्ट चलने दें आप किसी भी चीज़ को, ठीक है। तो डिफ़ॉल्ट बनाने के लिए आप एक ही सिटी ऐड कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे हम अगर सेम टेबल बनाएं फॉर एग्जांपल, अब यहाँ पे मैं इसको बेसिकली क्या करने लगा हूँ, मैं ड्रॉप करने लगा हूँ स्टूडेंट्स को। क्यों करने लगा हूँ मैं आपको भी बताता हूँ। यहाँ पे हम दोबारा से स्टूडेंट का टेबल बनाने लगे हैं। रीज़न अब आप मैं बताऊंगा कि आपने डिफ़ॉल्ट सिटी जो है स्टूडेंट का वो फैसलाबाद कैसे रखना है, ठीक है जी। सबसे पहले चलते हैं हम क्रिएट टेबल स्टूडेंट्स का, and then S T U I D int not null. देखिए अब आहिस्ता आहिस्ता आपकी भी स्पीड तेज़ होगी होगी जैसे मेरी हो रही है। एस टी यू नेम, यहाँ पे आपने लिखना है varchar two fifty five for example, then S T U age int comma, then हम लिखते हैं S T U city, city के बाद हम लिखते हैं जी वार कैर टू फिफ्टी फाइव, देन हम यहीं पे इसे लिख देते हैं डिफ़ॉल्ट, इसके अंदर वैल्यू इसकी लिख देंगे F A I S L A B I D, default कर दिया इसको फैसलाबाद, ठीक हो गया। एंड देन हमने मारा इंटर और ये बंद कर दी। तो हम डिस्क्राइब करके देखते हैं किस चीज़ को जनाबे वाला हम टेबल को स्टूडेंट्स वाले डिस्क्राइब किया तो ये देखें जी, ये डिफ़ॉल्ट वैल्यू इसकी फैसलाबाद यहाँ पे शो हो रही है। अब अगर इसके अंदर इंसर्ट करें, इंसर्ट इनटू, किसके अंदर इनटू करना है, इंसर्ट स्टूडेंट्स के अंदर क्या ऐड करना है जनाब, S T U I D add करनी है, comma S T U name add करना है, comma S T U age add करनी है, comma S T U city add करना है। इसके बाद इसकी देनी है वैल्यूज़, वैल्यूज़ के अंदर S T U I D one, name Ammar, ठीक है जी। मैं स्पीड से क्यों जा रहा हूँ, सिर्फ आपको दिखाने के लिए कि हम कर क्या रहे हैं यहाँ पे। कॉमा एज हमने कर दी है 22। अब अगर हम यहाँ पे सिटी ना ऐड करें तो क्या होगा, लेट मी सी। ठीक है जी, एज 22 कर दिया और यहाँ पे हमने बंद कर दिया इसे। तो हम चेक करते हैं कि क्या हुआ क्या है इस डेटा के साथ। तो हम यहाँ पे लिखेंगे सेलेक्ट, सॉरी यहाँ पे हम लिखने वाले हैं सेलेक्ट एस्टेरिक फ्रॉम स्टूडेंट्स। तो चेक करें, मैंने वहाँ पे एंटर नहीं किया सिटी, लेकिन ऑटोमेटिकली फैसलाबाद आ गया। अब एक और रिकॉर्ड ऐड करता हूँ मैं यहाँ पे, यहाँ पे लिखता हूँ हमज़ा, यहाँ पे लिखता हूँ 2 और 22 वैसे ही रहने दिया, ये मैंने एंटर किया, जस्ट लुक एट दैट, खुद ब खुद फैसलाबाद आ रहा है। So that shows default setting. और अगर आप मल्टीपल डिफ़ॉल्ट रखना चाहते हैं तो आप सिंपली क्या करेंगे, वही कंस्ट्रेंट करने के बाद डिफ़ॉल्ट उसे कर देंगे, और आप बिल्कुल डिफरेंट तरीकों से और भी कंस्ट्रेंट लिख सकते हैं। अब नेक्स्ट हमारा जो है कंस्ट्रेंट वो है इंडेक्स। इंडेक्स को देखते हैं, ये हमें डाटा क्विकली रिट्रीव करने का मज़ा देता है। इसको कैसे चेक करना है, लेट्स सी, बड़ा ही इजी है और आप यकीन मानें, लेट मी सी, यहाँ पे ड्रॉप, बल्कि ड्रॉप क्यों करना है, अब यहाँ हम इसी टेबल के ऊपर एक इंडेक्स क्रिएट करने वाले हैं। क्रिएट, हम यहाँ पे लिखेंगे इंडेक्स, उसको हम कह देंगे इंडेक्स अंडरस्कोर नेम, ठीक है जी। ऑन किस पे करना है, टेबल नेम हमारा है स्टूडेंट्स पे, स्टूडेंट्स पे हमने ऐड करना है और सिंपली लेट्स सी कि ये काम करता है कि नहीं। You have an error in SQL. अब स्टूडेंट्स पे तो ऐड कर दिया, ठीक है, टेबल नेम स्टूडेंट्स, यहाँ पे स्टूडेंट्स के अंदर हमारे पास है S T U I D, S T U name, S T U age, comma S T U city. मेरे ख्याल से सभी का इंडेक्स होगा, यस। तो आप चेक करें कि अगर हम इसको करते हैं तो हर एक फ़ाइल का एक इंडेक्स आ जाएगा आपके पास, पूरी एक रो का, ठीक है। तो आप इसको फर्दर भी देख सकते हैं, आप नया इंडेक्स भी क्रिएट कर सकते हैं अपने डिफरेंट जो है। यहाँ पे हमने सभी के ऊपर ऐड कर दिए, इंडेक्स, ठीक है। आप यहाँ पे स्टूडेंट के बाद उसके किस कॉलम पे ऐड करना है आप वो देख सकते हैं। मैं स्टूडेंट आईडी पे अगर अकेला ऐड करता हूँ, डुप्लीकेट की नेम, इंडेक्स नेम, ठीक है, तो इंडेक्स नेम ऑलरेडी पहले ही भी एक मौजूद है, तो एक नया आ चुका है यहाँ पे, ठीक है। डिस्क्राइब स्टूडेंट्स को हम डिस्क्राइब करते हैं, तो आप ये चेक करें, आपके पास फील्ड है, टाइप आ गई उसकी, नल वैल्यू है कि नहीं, की आ गई, डिफ़ॉल्ट क्या है और एक्स्ट्रा आ जाएगा। लेकिन अगर आप इसको सिलेक्ट फ्रॉम और यहाँ, यहाँ पे स्टैरिक लगाते हैं, यहाँ पे अपने टेबल का नाम लिखते हैं, तो ये आपके पास इस तरीके से आ जाता है। तो आप इसको इंडेक्सेस भी दे सकते हैं। इंडेक्स होता क्या है, वो बेसिकली यूनिक आइडेंटिफिकेशन नंबर आप कह लें किसी भी एक चीज़ का होता है। तो इसको क्रिएट इंडेक्स स्टेटमेंट के साथ हम यूज़ करते हैं। Indexes are actually used to retrieve data from databases more quickly than otherwise. The user can not see the indexes, they are just use to speed up the search queries. For example, अगर आपने इसको कोई इंडेक्स दिया है ना, तो इसका यूनिक आइडेंटिफाई नंबर हमारे पास आ जाएगा। बजाय इसके कि हम चेक करें कि स्टूडेंट नेम जहाँ पे अमार है वो आ जाए, तो अमार के रिलेटेड जितनी भी इंडेक्स होगी हमारे पास उसको हम देख नहीं सकते, लेकिन उसके थ्रू हम इसको सर्च कर सकते हैं। तो जब हम MySQL वर्कबेंच पे जाएंगे then I will show you कि हमने किस तरीके से उसे चेक करना है। तो जी हमारे पास ये हमने कंस्ट्रेंट पढ़े, नॉट नल, यूनिक वैल्यूज़ वाला, प्राइमरी की वाला, फॉरेन की वाला, चेक वाला, डिफ़ॉल्ट वाला और इंडेक्स वाला। हम ये सारी चीज़ें जो हैं वो MySQL वर्कबेंच के अंदर भी यूटिलाइज़ करेंगे, लेकिन हमारी इस वीडियो का जो मकसद था कि कंस्ट्रेंट्स को पढ़ना, वो हमने देख लिया। तो नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। अगर आपने SQL की सीरीज़ नहीं देखी तो इसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में भी आ रहा होगा, या आपके पास इस साइड पे या इस साइड पे भी शो हो रहा होगा। तो कंस्ट्रेंट्स पढ़ने का बहुत शुक्रिया, मिलते हैं अगले लेक्चर के अंदर। टेक केयर जी।